Hello and welcome to online school India for library science. एक बार फिर से आप सभी का online school India for library science में जोरदार स्वागत है दोस्तों। मैं आपका दोस्त सुमेर सिंह कछावा, पुस्तकालय अध्यक्ष, bihar librarian भर्ती परीक्षा की तैयारी करने वाले सभी विद्यार्थियों के लिए आज एक स्पेशल क्लास लेकर आया हूं जिसका नाम है DRTC। क्या नाम है दोस्तों? DRTC। DRTC की जो फुल फॉर्म होती है, D for documentation, R for research, T for training और सी फॉर क्या होता है भाई, सेंटर। ये टॉपिक आज स्पेशली bihar librarian की तैयारी करने वाले विद्यार्थियों के लिए मैंने चुना है, क्योंकि इस टॉपिक में से एक सवाल हमेशा जो है स्टेट लेवल का कोई भी कंपटीशन एग्जाम हो LIBRARY SCIENCE का, एक सवाल इस टॉपिक में से ये पूछा जाता है। तो आप इस क्लास को लास्ट तक देखते रहिए। कुछ और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट चीजें जो मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। पहले हम इस टॉपिक की थ्योरी पढ़ेंगे। थ्योरी पढ़ने के बाद जो इस टॉपिक से संबंधित मैं आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस बनाऊंगा। आप थ्योरी पढ़ने के बाद आप खुद को एहसास हो जाएगा कि ये टॉपिक हमारे लिए क्या हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा। थ्योरी के बाद जो मैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस मैं आपको पूछूंगा, इनके आंसर आप जरूर कमेंट में लिखिए, ताकि आपको भी एक कॉन्फिडेंस आएगा कि हाँ, मैंने जो थ्योरी में पढ़ा है उसके आंसर मुझे आ रहे कि नहीं आ रहे दोस्तों। ठीक है दोस्तों, शुरुआत करते हैं आज की जो इंपॉर्टेंट क्लास है। टॉपिक हमारा है DRTC। इस क्लास को शुरू करने से पहले आप सभी से मैं कहना चाहता हूं कि जो टॉपिक मैं ये पढ़ा रहा हूं, ठीक है ना, जो आज का टॉपिक पढ़ा रहा हूं DRTC, इसकी जो पीडीएफ है, इसकी पीडीएफ आपको हमारे जो है टेलीग्राम चैनल पर आपको मिल जाएगी। और टेलीग्राम चैनल का नाम है OSI for library science। जिस टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, नहीं तो आप टेलीग्राम में जाकर आप सर्च कर सकते हैं और सर्च में लिखिए आप क्या, OSI for library science। तो OSI for library science जो है सर्च में जाकर आप लिखिए, आप ये टेलीग्राम चैनल में जुड़ जाएंगे। और मेरे से बात करने के लिए आप eight nine four nine double nine two three six one, आप मेरे से बात करने के लिए आप इस नंबर पे कभी भी कॉल कर सकते हैं। देखिए आज हमारा ये टॉपिक है, इसका नाम है दो, दोस्तों इस टॉपिक का नाम है आपके DRTC। तो सबसे इंपॉर्टेंट आपको बताना चाहता हूं कि आपके ये कोर्स में इसलिए इंपॉर्टेंट है स्पेशली bihar librarian के लिए, स्टेट लेवल का कोई भी कंपटीशन होता है इसमें से एक सवाल हमेशा पूछा जाता है। तो चाहे राजस्थान हो चाहे बिहार हो, स्टेट लेवल में एक सवाल जरूर पूछा जाता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं DRTC। तो सबसे पहले सवाल तो ये ध्यान दीजिए कि DRTC की फुल फॉर्म क्या है। तो पहला सवाल आपके सामने ये बन गया, DRTC की फुल फॉर्म क्या होती है? D for documentation, R for research and training centre. तो ध्यान रखना है, डीआरटीसी की फुल फॉर्म कई बार परीक्षा के अंदर पूछी जाती है। तो documentation, research and training centre दोस्तों। तो डीआरटीसी क्या है? डीआरटीसी के देखो डॉक्यूमेंटेशन को हिंदी में कहते हैं प्रलेखन, रिसर्च को अनुसंधान, ट्रेनिंग को प्रशिक्षण और सेंटर को केंद्र। तो डीआरटीसी पुस्तकालय और सूचना विज्ञान और संबद्ध अनुशासन के लिए भारतीय सांख्यिकी संस्थान बेंगलोर में एक अनुसंधान केंद्र है। देखिए दोस्तों, डीआरटीसी क्या है? डीआरटीसी अगर हम बात करते हैं तो इसका संबंध जो है वर्गीकरण से संबंधित है, लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन पुस्तकालय वर्गीकरण से है। लेकिन यहाँ पर क्या कह रहा है कि डीआरटीसी पुस्तकालय और सूचना विज्ञान, ध्यान रखना डीआरटीसी लाइब्रेरी और इंफॉर्मेशन साइंस से जुड़ा हुआ है, लेकिन किससे जुड़ा हुआ है? इंडियन सांख्यिक संस्थान। इंडियन सांख्यिक संस्थान को अंग्रेजी में कहते हैं इंडियन स्टैटिक स्टैटिकल इंस्टीट्यूट हो गया, जिसे हम क्या कहते हैं दोस्तों? आईएसआई। हालांकि आईएसआई की जो स्थापना मेन जो इसका जो है हेड ऑफिस है वो कलकत्ता में है। कहां पर है? कलकत्ता में। लेकिन इसका जो एक यूनिट है वो यूनिट कहां पर है दोस्तों? इसका यूनिट कहां पर है? बेंगलोर के अंदर है, ध्यान रखना। तो सवाल, पहला सवाल यहां पर यह बनेगा कि डीआरटीसी की फुल फॉर्म क्या है। दूसरा सवाल यह बनेगा डीआरटीसी का हेडक्वार्टर कहां पर है। तो ध्यान रखना है डीआरटीसी का हेडक्वार्टर है आपके बेंगलोर। कहां पर है दोस्तों? बेंगलोर है। तो DRTC is a research centre. DRTC क्या है? एक ध्यान रखना, रिसर्च सेंटर है फॉर लाइब्रेरी और information science and allied disciplines at the Indian Statistical Institute Bangalore. मतलब भारतीय सांख्यिकी जो संस्थान है जिसका मेन ऑफिस कलकत्ता में है, लेकिन उसका जो एक छोटी सी यूनिट है वो यूनिट कहाँ पर है भाई? बेंगलोर में है। इसलिए जो है ये इंडियन स्टैटिस्टिकल एक छोटी सी यूनिट इसका कहाँ पर है? बेंगलोर में है, इसलिए वो डीआरटीसी के साथ काम करता है। ठीक है, अब हम बात करते हैं डीआरटीसी के बारे में। डीआरटीसी की स्थापना कहां पर हुई थी? बेंगलोर में। और कब हुई थी? उन्नीस सौ बासठ में। और किसके द्वारा हुई थी? रंगानाथन के द्वारा। किसके द्वारा? रंगानाथन के द्वारा। तो यहां पर तीन सवाल बन गए। पहला सवाल, डीआरटीसी की स्थापना कहां पर हुई? बेंगलोर में। डीआरटीसी का हेडक्वार्टर कहां है दोस्तों? कि बेंगलोर में। और डीआरटीसी की स्थापना कब हुई? दूसरा क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन तो हो गया डीआरटी की डीआरटीसी की स्थापना कहां हुई। दूसरा सवाल बन गया डीआरटीसी की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ बासठ में। और तीसरा सवाल बन गया कि डीआरटीसी की स्थापना किसके द्वारा की गई? एस आर रंगानाथन के द्वारा की गई। और चौथा सवाल क्या बन गया? डीआरटीसी की फुल फॉर्म क्या है दोस्तों? इसने पुस्तकालय वर्गीकरण में अनुसंधान के विभिन्न स्तरों को सक्रिय रूप से बढ़ावा दिया है। तो डीआरटीसी किससे संबंधित है पता आपको? लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन से। तो लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन में जो भी रिसर्च वाली चीजें होती हैं उसको पूरा करने का जो कार्य कौन करता है? डीआरटीसी। तो डीआरटीसी एक रिसर्च सेंटर है जिसमें वो पुस्तकालय और सूचना विज्ञान से संबंधित जितने भी जो है मैटर या कंटेंट आता है उस पर रिसर्च करने का काम कौन करता है? डीआरटीसी करता है। तो DRTC was establish in Bangalore, Bangalore में इसकी स्थापना हुई इन 1962, उन्नीस सौ बासठ में बाय एस आर रंगानाथन। किसके द्वारा भाई? एस आर रंगानाथन के द्वारा। It actively promoted different levels of research in library classification. और जो इसे जो है डीआरटीसी को स्पेशली पुस्तकालय वर्गीकरण अनुसंधान में बढ़ावा देने के लिए डीआरटीसी की स्थापना की गई थी। ये चीज आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। DRTC Sarada Ranganathan endowment for library science के सहयोग से एक त्रैमासिक पत्रिका जिसका नाम है library science with slant to documentation and information studies, जिसकी स्थापना कब से हुई? उन्नीस सौ चौसठ से। ये जो किताब जो है ये जनरल जो है शुरू किया था। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस सवाल को समझना आप कि डीआरटीसी, डीआरटीसी और उसके साथ कौन है भाई? तो डीआरटीसी और उसके साथ है S R E L S. S R E L S का आपने पढ़ा होगा। एस का मतलब होता है शारदा, आर का मतलब रंगानाथन, ई का मतलब इंडोमेंट, ठीक है, फॉर एल का मतलब लाइब्रेरी और साइंस। मतलब डीआरटीसी और S R E L S दोनों मिलकर ध्यान रखना, S R E L S और डीआरटीसी ये दोनों मिलकर एक जो है त्रैमासिक पत्रिका निकालते हैं। त्रैमासिक पत्रिका का मतलब क्या होता है? क्वार्टरली जर्नल निकालते हैं। उस क्वार्टरली जर्नल का नाम क्या है? Library science with slant to documentation and information studies. ये कब शुरू हुआ, कब शुरू किया था? उन्नीस सौ चौसठ से। तो DRTC bringing out in collaboration with Sarada Ranganathan endowment for library science एक क्वार्टरली, क्वार्टरली का मतलब त्रैमासिक, जनरल का मतलब पत्रिका, और उस पत्रिका का नाम क्या है ध्यान रखना, library science with slant to documentation and information studies. Very important. परीक्षा में सवाल क्या आएगा? परीक्षा में सवाल ये आएगा दोस्तों कि library science with slant to documentation and information studies नामक पत्रिका किसके द्वारा प्रकाशित की जाती है? तो ये इतनी बड़ी पत्रिका का नाम है, ये पत्रिका किसके द्वारा होती है ये ध्यान रखना, डीआरटीसी के साथ एस आर ई एल एस ये दोनों मिलकर जो है इस पत्रिका का क्या करते हैं, प्रकाशन करते हैं, ध्यान रखना, ठीक है दोस्तों। तो आपको पता है कि S R E L S, जिसकी फुल फॉर्म है Sharda Ranganathan endowment for library science. तो एस आर ई एल एस की स्थापना कब हुई थी? 1961 में। और जबकि डी आर टी सी की स्थापना कब हुई थी? डी आर टी सी की उन्नीस सौ बासठ में। मतलब जो ये त्रैमासिक पत्रिका है, ध्यान दीजिए, मेरे कहने का मतलब है ये जो त्रैमासिक पत्रिका जो है, ये त्रैमासिक पत्रिका जिसका नाम क्या है दोस्तों, ये रहा नाम library science with slant to documentation and information studies. तो ये त्रैमासिक जो पत्रिका है आपके, ध्यान दीजिए, ठीक है, ये त्रैमासिक पत्रिका कब से शुरू हुई थी? 1964 से शुरू हुई थी। और इसको शुरुआत करने वाले कौन थे? इसको शुरुआत करने वाले एक तो था डीआरटीसी, लेकिन डीआरटीसी के साथ कौन था? S R E L S. तो S R E L S की स्थापना 1961 में किसके द्वारा भाई? रंगानाथन के द्वारा। और डीआरटीसी की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ बासठ में। ये दोनों मिलकर ये त्रैमासिक पत्रिका जो है, ये जिसके जो कब से भाई? उन्नीस सौ चौसठ से इसको प्रकाशित किया जा रहा है। ठीक है दोस्तों, ये चीज ध्यान रखना आपको। आगे फिर हम बात करते हैं डीआरटीसी ये सांख्यिकी संस्थान है। सांख्यिकी संस्थान का मतलब होता है स्टेटिकल इंस्टीट्यूट। ये एक सांख्यिकी संस्थान है। इसको स्टेटिकल इंस्टीट्यूट क्यों कहा जाता है? क्योंकि जो ये भारतीय सांख्यिकी संस्थान है ना, उसकी जो एक यूनिट है, उसकी एक यूनिट कहाँ पर है दोस्तों? वो यूनिट है बेंगलोर के अंदर है। कहाँ पर है? बेंगलोर के अंदर है, इसलिए इसको स्टेटिकल संस्थान भी कहते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डीएलआरजी जिसकी फुल फॉर्म है डिजिटल लाइब्रेरी रिसर्च ग्रुप, ध्यान रखना ये सवाल आ चुका है कि डीएलआरजी क्या है। तो डीएलआरजी की फुल फॉर्म होती है digital library research group. Software और हार्डवेयर संबंधी समस्याओं को हल करने में पुस्तकालय पेशेवरों की सहायता के लिए एक मेलिंग सूची है। वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान रखना। परीक्षा के अंदर सवाल क्या बनेगा, ध्यान है, परीक्षा के अंदर सवाल बनेगा कि डीएलआरजी मेलिंग लिस्ट, ध्यान रखना, मेलिंग लिस्ट किसके द्वारा प्रकाशित की जाती है? तो डीएलआरजी मेलिंग लिस्ट किसके द्वारा प्रकाशित की जाती है? ये प्रकाशित की जाती है डीआरटीसी के द्वारा। किसके द्वारा? डीआरटीसी। और ये डीएलआरजी मेलिंग लिस्ट क्या होता है? ये होता है कि सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर संबंधी समस्याओं को हल करने के लिए पुस्तकालय पेशेवरों की सहायता से एक मेलिंग सूची है। और ये प्रलेखन अनुसंधान अनुशासन सॉरी ये प्रलेखन अनुसा संसाधन और प्रशिक्षण केंद्र द्वारा संचालित और अनुरक्षित है, ध्यान रखना।
तो DLRG digital library research group is a mailing list, ये एक मेलिंग लिस्ट है for helping library professional in solving software and hardware related problems, and this is operated and maintained by Documentation Research Center and Training Center. ये चीज आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है दोस्तों। दूसरी बात ये ध्यान रखना आपको सबसे इंपॉर्टेंट कि प्रोफेसर एस आर रंगानाथन के द्वारा, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एस आर रंगानाथन के द्वारा उन्नीस सौ बासठ में स्थापित प्रलेखन अनुसंधान प्रशिक्षण केंद्र मतलब डीआरटीसी। तो सवाल ये आएगा पहला कि डीआरटीसी की स्थापना किसके द्वारा की गई? एस आर रंगानाथन के द्वारा। दूसरा सवाल, डीआरटीसी की फुल फॉर्म क्या है? Documentation research and training centre. तीसरा सवाल, डीआरटीसी का हेडक्वार्टर कहाँ है? बेंगलोर में। चौथा सवाल है कि डीआरटीसी की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ बासठ में, ठीक है ना दोस्तों। तो एस आर रंगानाथन के द्वारा उन्नीस सौ बासठ में डीआरटीसी की स्थापना हुई। पुस्तकालय और सूचना विज्ञान में उन्नत प्रशिक्षण और अनुसंधान के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त केंद्र है। तो डीआरटीसी एक इंटरनेशनल रिसर्च सेंटर है जहां पर लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस के बारे में अपडेट किया जाता है। तो डीआरटीसी भारतीय सांख्यिकी संस्थान, भारतीय सांख्यिकी संस्थान का मतलब क्या होता है? इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट। ये रहा देखो, भारतीय सांख्यिकी संस्थान का मतलब इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट। ये भारतीय सांख्यिकी संस्थान है कहां पर? ले कलकत्ता में है, लेकिन इसका जो यूनिट है वो यूनिट कहाँ है? एक यूनिट इसका बेंगलोर में है। तो डीआरटीसी भारतीय सांख्यिकी संस्थान के कंप्यूटर और संचार विज्ञान प्रभाग के तहत एक इकाई है। और डीआरटीसी इकाई, इकाई का मतलब होता है यूनिटी, सॉरी यूनिट, संस्थान के बेंगलोर केंद्र में भी स्थित है, ध्यान रखना। तो भारतीय सांख्यिकी संस्थान एक्चुअली वो कहां पर है? मेन ऑफिस उसका जो है वो कलकत्ता में है, लेकिन उसकी एक जो यूनिट है वो कहाँ है भाई? बेंगलोर के अंदर है। इसलिए भारतीय सांख्यिकी संस्थान की एक यूनिट और डीआरटीसी दोनों मिलकर जो लाइब्रेरी और सूचना विज्ञान में जो अनुसंधान का कार्य करते हैं। तो the documentation research and training centre DRTC establish in 1962 by Professor S R Ranganathan is an internationally recognized center for advanced training and research in library and information science. DRTC is a unit under the Computers and Communication Science Division of Indian Statistical Institute. DRTC unit is located at the Bengaluru center of the institution. ठीक है दोस्तों, अब हम बात करते हैं आगे। केंद्र की स्थापना, केंद्र का मतलब कौन है? डीआरटीसी, ध्यान रखना। तो डीआरटीसी की स्थापना अप्रैल उन्नीस सौ बासठ में प्रोफेसर एस आर रंगानाथन, जिसे भारत में आधुनिक पुस्तकालय और सूचना विज्ञान के जनक माना जाता है। तो भारत में फादर ऑफ़ लाइब्रेरी और इंफॉर्मेशन साइंस किसे कहा जाता है? भारत में कहा जाता है डॉक्टर एस आर रंगानाथन ने को कहा जाता है। और professor P C Mahalanobis, very important नाम है, ध्यान रखना। तो डीआरटीसी की स्थापना करने में दो व्यक्ति थे। तो डीआरटीसी की स्थापना में दो व्यक्ति थे, एक तो था रंगानाथन, डॉक्टर एस आर रंगानाथन थे, और दूसरा था पीसी महालनोबिस। क्या नाम है भाई? पीसी महालनोबिस। क्या नाम है दोस्तों? पीसी महालनोबिस। ये दो व्यक्ति हैं, तो ध्यान रखना है। एस आर रंगनाथन जो है और ये पीसी महालनोबिस कौन है पता है आपको? ये व्यक्ति कौन है ये ध्यान रखना है। आईएसआई, आईएसआई का मतलब क्या होता है? भारतीय सांख्यिकी सांख्यिकी संस्थान, भारतीय सांख्यिकी संस्थान के क्या थे भाई? अध्यक्ष थे। क्या थे दोस्तों? वो क्या थे? अध्यक्ष थे, ठीक है ना भाई। तो भारतीय सांख्यिकी संस्थान के वो अध्यक्ष थे पीसी महालनोबिस, और इधर कौन थे? Doctor S R Ranganathan. इन दोनों ने मिलकर किसकी स्थापना की थी भाई? डीआरटीसी। इन दोनों के प्रयास से, इन दोनों के प्रयास से डीआरटीसी की स्थापना हुई थी। तो ये पीसी महालनोबिस जो है ये भारतीय सांख्यिकी संस्थान जो कलकत्ता में स्थित है वहां के अध्यक्ष थे, और डॉक्टर एस आर रंगानाथन जो बेंगलोर में थे। इन दोनों ने मिलकर डीआरटीसी की स्थापना की। फिर आखिरकार जो भारतीय सांख्यिकी संस्थान कलकत्ता में है, लेकिन उसकी एक यूनिट कहां पर खोल दी गई थी? वो खोल दी गई थी बेंगलोर के अंदर। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है कि प्रोत्साहन से की गई। The center was established in April 1962 under the auspices of Professor Dr. S. R. Ranganathan, considered to be the father of modern library and information science in India, with the encouragement of the Professor P.C. Mahalanobis. ये चीज आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है दोस्तों। और हम आगे बढ़ते हैं डीआरटीसी के बारे में, ठीक है। तो डीआरटीसी एक स्नातक कार्यक्रम चलाता है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डीआरटीसी ध्यान रखना एक ग्रेजुएशन लेवल का कार्य कार्यक्रम चलाता है जो भारतीय सांख्यिकी संस्थान से, ध्यान रखना डीआरटीसी एक ग्रेजुएशन लेवल का कार्यक्रम चलाता है जो भारतीय सांख्यिकी संस्थान से, जिसका नाम है master of science in library and information science, जिसको कहते हैं अंग्रेजी में एम एस एल I S, के पुरस्कार के साथ साथ सूचना में पीएचडी के लिए पंजीकृत शोध अध्येताओं के लिए एक अकादमिक और अनुसंधान केंद्र के रूप में कार्य करता है। तो कहने का मतलब होता है डीआरटीसी जो है भारतीय सांख्यिकी संस्थान के माध्यम से वहां पर एक जो है कोर्स चलाता है, उस कोर्स का नाम है M S L I S, master of science in library और इंफॉर्मेशन साइंस, ठीक है। उसके साथ साथ जो है इसके साथ मिलकर एक वो पीएचडी भी इंफॉर्मेशन साइंस मतलब सूचना विज्ञान में पीएचडी भी करवाता है डीआरटीसी। किसके साथ मिलकर? भारतीय सांख्यिकी संस्थान के साथ मिलकर वो पीएचडी भी करवाता है। DRTC runs a graduate program leading to the award of a Master of Science in Library Science MSLIS from the Indian Statistical Institute as well as serving as an academic and research center for research fellows registered for a PhD in information science. और इंफॉर्मेशन साइंस में क्या करवाते हैं भाई? ये पीएचडी भी करवाते हैं। क्या करवाते हैं भाई? पीएचडी भी करवाते हैं। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई। तो डीआरटीसी ने जो पीएचडी शुरू की थी, तो डीआरटीसी ने पीएचडी ट्रेंटो विश्वविद्यालय इटली के साथ सहयोग से शुरू की थी। मतलब पीएचडी करवा रहे हैं, लेकिन बाहर कई इंडिया के अंदर ऐसी बहुत सारी यूनिवर्सिटी होती है जो अपने यूनिवर्सिटी के अंदर जो एक प्रोग्राम चलाते हैं, उस प्रोग्राम में बहुत सारी अदर कंट्री की भी जो यूनिवर्सिटी उसमें कोलैबोरेट करती है, उसके सहयोग से ये कार्यक्रम चलाती है, ठीक है ना। उसी तरीके से ध्यान रखना है, DRTC has a PhD collaboration with the University of Trento Italy. Italy के अंदर जो यूनिवर्सिटी ऑफ टेरेंटो है उसके सहयोग से वो पीएचडी भी करवाती है। क्या करवाती है दोस्तों? पीएचडी भी करवाती है, ठीक है दोस्तों। ये एक छोटा सा टॉपिक है डीआरटीसी, जिसकी डिटेल मैंने पूरी आपको पढ़ा दी है। इससे बाहर एक भी सवाल आपका नहीं जाएगा, ठीक है ना दोस्तों। ये छोटा सा टॉपिक था क्योंकि ऐसे छोटे छोटे टॉपिक को हमेशा स्टूडेंट इसको इग्नोर कर देते हैं और ना वो पढ़ते हैं, ठीक है ना। और हमेशा एक ध्यान रखना है कि डीआरटीसी सबसे प्रमुख केंद्र माना जाता है। ये लाइब्रेरी और इंफॉर्मेशन सूचना में जो वर्गीकरण संबंधित जो अनुसंधान होते हैं उसका कार्य डीआरटीसी के द्वारा किया जाता है। तो LIBRARY SCIENCE के अंदर क्या होता है कि ये छोटे छोटे टॉपिक होते हैं, कई बार स्टूडेंट को पता नहीं चलता अब ये कोई टॉपिक जो है ना, कोई वहां पर सिलेबस में कभी भी मेंशन नहीं करेंगे DRTC, CRG, ये कभी नहीं मेंशन करते हैं। जैसे मैं एक उदाहरण देता हूं कि आपके सिलेबस के अंदर जो है, आपके सिलेबस के अंदर दे दिया सीसी, ठीक है ना भाई। भाई आपके सिलेबस के अंदर टॉपिक है कोलन क्लासिफिकेशन, ठीक है, इतना ही दिया हुआ है, कोलन क्लासिफिकेशन आपके सिलेबस के अंदर दे देंगे। लेकिन कोलन क्लासिफिकेशन का मतलब ये नहीं होता है कि खाली कोलन क्लासिफिकेशन के साथ एडिशन आएंगे। तो कोलन क्लासिफिकेशन में छोटे छोटे टॉपिक होते हैं, जैसे हो गया फेज रिलेशन, क्या हो गया दोस्तों, फेज रिलेशन। दूसरा टॉपिक हो गया कॉमन आइसोलेट, दूसरा टॉपिक क्या हो गया, कॉमन आइसोलेट, सामान्य एकल हो गया। तीसरा टॉपिक हो गया अपूपा पैटर्न, क्या हो गया दोस्तों, अपूपा पैटर्न हो गया। चौथा हो गया आपके प्रैक्टिकल इन क्लासिफिकेशन, प्रायोगिक वर्गीकरण में पर प्रायोगिक हो गया, प्रैक्टिकल इन क्लासिफिकेशन हो जाएगा। पांचों जो है आपके प्रैक्टिकल इन क्लासिफिकेशन हो गया। पांचों जो टॉपिक हो गया आपके डिवाइस, डिवाइस का मतलब क्या हो गया, विधि हो गया। छठा टॉपिक आपके क्या हो जाएगा, कॉमन ये हो गया। छठा टॉपिक हो जाएगा आपके आ, क्या कह सकते हैं उसको, डिवाइस हो गया। डिवाइस के साथ phase relation, Apupa pattern, common isolate, device, ठीक है। इस तरीके से कम से कम सात आठ टॉपिक जो होते हैं, तो ये टॉपिक सवाल तो यहां से बनेंगे, फेज रिलेशन में से, कॉमन आइसोलेट में से, अपूपा पैटर्न, प्रैक्टिकल क्लासिफिकेशन, डिवाइस, ठीक है ना, और भी दो तीन टॉपिक है। तो सवाल तो यहाँ से बनेंगे, लेकिन ये कभी भी सिलेबस में नहीं आते हैं कि डी आई फेज रिलेशन है, कॉमन आइसोलेट है, अपूपा पैटर्न है, ठीक है ना भाई, ये प्रैक्टिकल इन क्लासिफिकेशन है, डिवाइस है, ये कभी सिलेबस में नहीं आते हैं। लेकिन ये कॉमन सेंस की बात होती है कि ये सारे जो टॉपिक है वो किससे संबंधित है, ऐसे सीसीसी से छोटे मोटे आठ टॉपिक संबंधित है, ठीक है ना। कितने टॉपिक है, आठ टॉपिक जो है सीसी से संबंधित है। तो ये सिलेबस में कभी नहीं होते, लेकिन ये कॉमन सेंस की बात होती है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि आपको पता है कि आप bihar librarian भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, सबको पता है। अब कई बार मुझे पूछते हैं कि सर bihar librarian का सिलेबस क्या है, कई बार पूछते हैं कि सर bihar librarian की भर्ती आने वाली है कि bihar librarian का सिलेबस क्या है। तो मैं आपको ये बता देना चाहता हूं सिलेबस को लेकर। सबसे पहले तो एक चीज मुझे बताइए कि bihar librarian की क्वालिफिकेशन क्या होगी। तो आपको पता है bihar librarian की क्वालिफिकेशन होगी, आपको ध्यान रखना है क्वालिफिकेशन, ठीक है ना। तो bihar librarian में क्वालिफिकेशन क्या होगी, पहले तो आपके पास क्या होनी चाहिए, ग्रेजुएशन होनी चाहिए, और ग्रेजुएशन के साथ या तो होगा आपके डीएलएस डिप्लोमा होना चाहिए या आपके होना चाहिए बीएलएस। ये आपके bihar librarian की क्वालिफिकेशन होगी।
अब आप कह रहे हैं सर सिलेबस आया नहीं, आप क्या पढ़ा रहे हो? तो मैं भाइयों आपको पता नहीं है, क्योंकि सबसे बड़ी बात दुख का, दुख इस बात का है कि LIBRARY SCIENCE में जो स्टूडेंट्स होते हैं, जिसमें 90% स्टूडेंट डिस्टेंस एजुकेशन से डिग्री या डिप्लोमा करते हैं, उनको सिलेबस के बारे में कोई नॉलेज नहीं है, कहाँ से पढ़ना, कैसे पढ़ना है। तो जो मैं अभी आपको सिलेबस करा रहा हूँ न्यू अपडेटेड ऐप के अंदर, वो मैं आपको करवा रहा हूँ बीएलएस लेवल का। जो मैंने बीएलएस के अंदर जो किताबों के अंदर पढ़ी है, जहां से सवाल बनते हैं कंपटीशन एग्जाम में, वो सिलेबस करा रहा हूं। तो लाइब्रेरियन बनने के लिए ध्यान रखना, आपको पांच, पांच पार्ट आपको तैयार करना होता है। कितने पार्ट हैं? पांच पार्ट। देखिए, पहला पार्ट है जिसका नाम है फाउंडेशन ऑफ LIBRARY SCIENCE। ध्यान रखना, पहला पार्ट क्या नाम है भाई? फाउंडेशन ऑफ LIBRARY SCIENCE, ध्यान रखना, ठीक है। अब देखो, पहला पार्ट है फाउंडेशन ऑफ LIBRARY SCIENCE। अब फाउंडेशन ऑफ LIBRARY SCIENCE में क्या पढ़ते हैं पता? लाइब्रेरी क्या होती है, लाइब्रेरी की उत्पत्ति कहाँ से हुई है, लाइब्रेरी के कितने प्रकार हैं, लाइब्रेरी से संबंधित कितने एसोसिएशन हैं, इफ्ला, इफ्ला, इफ्ला के बारे में, आईएलए के बारे में, एएलए के बारे में, यूनेस्को के बारे में, रंगनाथन के जीवनी, मेलविन डीवी की जीवनी, डब्ल्यूसीबी शेयर्स की जीवनी, पांच सूत्र उपसूत्र कौन से दिए थे रंगनाथन ने, और भी बहुत सारी चीजें हम पढ़ते हैं, ठीक है। और दूसरा जो पार्ट होता है वो होता है नॉलेज ऑर्गेनाइजेशन का। नॉलेज ऑर्गेनाइजेशन का मतलब क्या होता है? ज्ञान संगठन। जो आपके बिलीफ में आप प्रैक्टिकल करते हो, और दो प्रैक्टिकल होता है। कौन से दो होता है? पहला होता है क्लासिफिकेशन। क्या होता है दोस्तों? क्लासिफिकेशन। और दूसरा प्रैक्टिकल किसका होता है? कैटलॉगिंग। क्या होता है? कैटलॉगिंग, जिसको हिंदी में क्या कहते हैं हम? सूचीकरण कहते हैं। ये सबसे इंपॉर्टेंट होती है। अभी मैं आपके ऐप के अंदर, ऑनलाइन स्कूल इंडिया ऐप के अंदर ये टॉपिक मैं वापस न्यू अपडेटेड पढ़ा रहा हूं आपको। इसलिए हालांकि मैंने तो राजस्थान थर्ड ग्रेड में भी पढ़ा दिया था, हालांकि मैंने केवीएस में भी पढ़ा दिया था, लेकिन इस टॉपिक को मैं वापस अपडेट कर रहा हूं। अपडेट इसलिए कर रहा हूं कि इसमें से सबसे ज्यादा क्वेश्चंस आते हैं, क्योंकि मुझे पता है कि LIBRARY SCIENCE के जो विद्यार्थी होते हैं, जिसमें 90% डिस्टेंस एजुकेशन से कोर्स करते हैं, उनको कोई, उनको पता ही नहीं है कि प्रैक्टिकल क्या होता है, प्रैक्टिकल के सवाल कैसे आते हैं। इसलिए सबसे ज्यादा क्वेश्चन कैटलॉगिंग और क्लासिफिकेशन में आते हैं। इसमें स्टूडेंट को ये नहीं पता होता कि हम कहां से पढ़ना शुरू करें। तो जो आपके बीएलएस में जो कोर्स है, वो बीएलएस के लेवल का जो मैं आपको कंपटीशन एग्जाम में पढ़ा रहा हूं, आपने तो नहीं पढ़ा है क्योंकि आपने सब लोगों ने डिस्टेंस एजुकेशन से कोर्स किया, इसलिए आपको सब्जेक्ट नॉलेज नहीं है। लेकिन मैंने बीएलएस के अंदर जो किताबें आती है उसके हिसाब से आपका सिलेबस करा रहा हूं। ये दूसरा पार्ट हो गया।
तीसरा पार्ट होता है दोस्तों मैनेजमेंट। तो लाइब्रेरी मैनेजमेंट कैसे की जाती है, उस मैनेजमेंट के बारे में सवाल आता है। चौथा सवाल होता है रेफरेंस सर्विस। रेफरेंस सर्विस का मतलब होता है संदर्भ सेवा, और दूसरा होता है इंफॉर्मेशन सर्विस, सूचना सेवा। ये होता है आपके चौथा। और पांचवा पार्ट होता है आपके बेसिक कंप्यूटर। कंप्यूटर कौन सा भाई? बेसिक कंप्यूटर, इनपुट डिवाइस है, आउटपुट डिवाइस है, एंड उसके साथ क्या आएगा? लाइब्रेरी ऑटोमेशन। क्या होता है दोस्तों? Library automation. तो bihar librarian की तैयारी करने वाले सभी विद्यार्थियों को मैं कहना चाहता हूं कि अभी से आप मार्केट में जाकर पांच रजिस्टर लेके आ जाइए। कितने रजिस्टर? पांच रजिस्टर। अगर आपको वास्तव में लाइब्रेरियन बनना है तो मेरी बात को आप अच्छी तरीके से सुन लीजिए। पांच आप रजिस्टर लेके आना है, और पांच रजिस्टर क्यों मंगा रहा हूं? क्योंकि आपके सिलेबस में पांच पार्ट होंगे। पहला पार्ट, दूसरा पार्ट, तीसरा, चौथा और पांचवा, ठीक है ना। ये पांच पार्ट है, इसलिए पांच पार्ट को पांच रजिस्टर में आपको मेंटेन करना है। ये पांच रजिस्टर इसलिए कह रहा हूं कि अभी आपकी बहाली जो है कभी भी आ सकती है। अगर आपको सही ढंग से अगर आप अलग-अलग रजिस्टर में नोट्स बना लोगे तो बहाली के समय एग्जाम के एक महीने पहले उनको रिवीजन करना बहुत ज्यादा आसानी रहेगी। जितना ज्यादा आप रिवीजन करोगे उतना ज्यादा आपको फायदा होगा, ठीक है ना। कई बार कुछ कहते हैं लड़के, सर मैं तो दो सवाल से रह गया, तीन सवाल से रह गया, क्या सर मेरिट गई थी 110 नंबर और मेरे 108 आए, मेरे 107 आए, तो वो उनका नुकसान कैसे हुआ पता? क्योंकि देखो, देखिए मेरी बात सुनिए कि मान लीजिए मेरिट गई है 110 गई है, तो 110 वाला तो सिलेक्शन हो गया और आपके नंबर है 107 नंबर। फिर आप किस्मत को कोस देते हो कि सर मेरे तो मेरिट 110 गई है और मेरे 107 नंबर है, तीन नंबर से मैं रह गया, तीन नंबर से मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ है, लेकिन 110 नंबर वाला का हो गया। क्यों हो गया था? क्योंकि 110 नंबर वाले ने एक टॉपिक को पांच बार रिवीजन किया था। कितने रिवीजन किया था? पांच बार। और आप लोगों ने रिवीजन किया था दो से तीन बार। तो इसलिए ध्यान रखना है, जो विद्यार्थी कहते हैं ना कि सर मैं दो सवाल से रह जाता हूं, तीन सवाल से रह गया, चार सवाल से रह गया, चार नंबर या पांच नंबर से रह गया हूं, तो वो उसमें गलती आपकी रहेगी। क्योंकि जो सिलेक्शन हुआ है ना, उसने एक टॉपिक को पांच से सात बार रिवीजन किया था, और जो दो चार नंबर से रह जाते हैं ना, वो लोग क्या करते हैं, दो बार ही रिवीजन कर पाते हैं। तो इसलिए कहने का मतलब होता है सिलेक्शन, आपका जो सिलेक्शन है वो ध्यान रखना, आपको कोर्स पूरा करने से नहीं होगा, सिलेक्शन होगा समय पर कोर्स पूरा करना और रिवीजन और टेस्ट देने से होगा। क्योंकि LIBRARY SCIENCE में 90% बच्चे डिस्टेंस एजुकेशन से करके आते हैं, उनका सब्जेक्ट नॉलेज नहीं होता है, कहां से पढ़ना कैसे पढ़ना है। इसलिए मैं बार-बार आपको नोट्स बनाने के लिए इसलिए कह रहा हूं दोस्तों, वैकेंसी आने के बाद कुछ नहीं होगा, ध्यान रखना।
वैकेंसी आने के बाद आप क्या क्या करोगे, नोट्स बनाओगे, रिवीजन करोगे, टेस्ट दोगे, क्या क्या करोगे आप। इसलिए मेरा कहना मान लीजिए, और आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, बहुत बड़ी वैकेंसी आने वाली है। ऐसी वैकेंसी इतिहास में वापस नहीं आएगी, इसलिए इस वैकेंसी का यूटिलाइज कीजिए और अच्छे तरीके से आपको सिस्टमेटिक बनाइए। और दूसरी बात, इस बार हमने जो है पूरा कोर्स, ध्यान रखना, बिहार का जो पूरा कोर्स है वो पूरा जो कोर्स है हमारा बिहार का न्यू अपडेटेड है। क्या है दोस्तों? न्यू अपडेटेड कोर्स है। पूरा जो हमने कोर्स है बिल्कुल न्यू अपडेटेड किया। न्यू अपडेटेड का मतलब होता है हर एक टॉपिक का क्या है दोस्तों, ऊपर वीडियो बना हुआ है, वीडियो के नीचे क्या है दोस्तों हमारे पीडीएफ है, और पीडीएफ के नीचे क्या दे दिए, टेस्ट दे दिए। क्या दे दिए दोस्तों? टेस्ट दे दिया, ठीक है ना। तो सबसे पहले क्या करना है, पहले पीडीएफ से क्या बनाना, आपको नोट्स बनाना है, ठीक है ना। तो जब आप पीडीएफ से नोट्स बनाओगे तो आपको कितना याद हो जाएगा, ट्वेंटी परसेंट आपको याद हो जाएगा। नोट्स बनाने के बाद दूसरा काम क्या है, वीडियो देखना, मेरी क्लास आपको देखना, तो आपको कितना हो जाएगा, साठ परसेंट क्लियर हो जाएगा। तो कितना हो गया, साठ और बीस कितना हो गया, अस्सी। अस्सी। उसके बाद जो टॉपिक में आपने नोट्स बनाए, वीडियो देखा, उससे संबंधित आप टेस्ट दीजिए। उससे संबंधित हर टॉपिक के कम से कम तीस से चालीस क्वेश्चन दिए हमने। कितने क्वेश्चन दिए हैं? तीस से चालीस क्वेश्चन प्रैक्टिस दिए थे हर टॉपिक के नीचे। पहले थ्योरी पढ़ ली, देखो पहले थ्योरी लिख लिया आपने, फिर थ्योरी को समझ लिया, फिर उसके तीस से चालीस क्वेश्चन आपको मिला लीजिए, तीस से चालीस क्वेश्चन बार बार मिलाइए, तो आपको एक यकीन हो जाएगा कि हाँ इस टॉपिक में से ऐसे सवाल बनते हैं, ऐसे सवाल केवीएस में आया था, कहाँ कहाँ आया था, वो भी आपको पता चल जाएगा, ठीक है। फिर आप क्वेश्चंस मिला लीजिए तो आपका कितना हो जाएगा, ट्वेंटी परसेंट और क्लियर हो जाएगा। तो सिक्सटी, ट्वेंटी, अस्सी, और इस तरीके से आपको ये आपको क्या हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट टॉपिक क्लियर हो जाएगा। पहले नोट्स बनाइए, हिंदी मीडियम वाला हिंदी में लिखिए, इंग्लिश मीडियम वाला इंग्लिश में लिखिए, फिर मेरा वीडियो देखिए, वीडियो देखने के बाद टेस्ट जरूर दीजिए। एक टेस्ट को आप अनलिमिटेड दे सकते हैं, अनलिमिटेड वीडियो देखो, अनलिमिटेड पीडीएफ, अनलिमिटेड जो है आप टेस्ट दे सकते हैं। लेकिन मैं आपको फिर से कहना चाहता हूं, परीक्षा से पहले ये वीडियो देखना, बार बार पीडीएफ खोलना, इससे आपके समय की बर्बादी होगी। उस समय अगर आपके पास ये पांच रजिस्टर जो आपके बनाए हुए हैं, तो आप एक रजिस्टर एक दिन में रिवीजन कर लोगे, दूसरा रजिस्टर दूसरा दिन रिवीजन, तीसरा रजिस्टर तीसरा पार्ट, तीसरा रजिस्टर का मतलब तीसरा पार्ट, चौथा रजिस्टर का मतलब चौथा पार्ट, और पांचवा रजिस्टर का मतलब पांचवा पार्ट। तो एक दिन में अगर एक पार्ट रिवीजन करोगे ना, तो पांच दिन के अंदर पूरा सिलेबस हो जाएगा। तो पांच दिन में सिलेबस हो जाएगा तो एक महीने के अंदर कम से कम छह पंजा तीस, मतलब छह बार आप रिवीजन कर पाओगे। मैंने एक महीने में आठ बार रिवीजन किया था। जब 2018 में जो वैकेंसी आई थी उस समय केवीएस का मैंने रिटर्न निकाला था, रिटर्न निकाला था, फिर इंटरव्यू दिया था, हालांकि फाइनल में नहीं हो गया, हो पाया था।
तभी उस समय राजस्थान में जो है आपकी वैकेंसी आ गई थी। तो राजस्थान की तैयारी मैं कर रहा था तो मेरे पास उस समय लास्ट में डेढ़ महीना पड़ा था। तो जिस तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ वैसे वैसे मैंने डेली एक पार्ट, रोजाना एक पार्ट का रिवीजन करता था। तो जैसे ही पाँच दिन पूरे हुए, पाँच पार्ट पूरे हुए, छठा दिन वापस पहला पार्ट है। इस तरीके से महीने में छह बार मैंने रिवीजन किया है। एक एक टॉपिक को छह बार पढ़ा, एक एक सवाल को छह बार पढ़ा, और तब जाकर आज आपके सामने ईश्वर और आप सभी लोगों की दुआ से आज मैं राजस्थान गवर्नमेंट स्कूल के अंदर लाइब्रेरियन पर मैं कार्यरत हूँ। ठीक है दोस्तों, तो कहने का मतलब है कि जो मैंने स्ट्रगल किया है वो आपको वाकई में आपको बताना चाहता हूं, इस तरीके से पढ़ा जाता है, क्योंकि जो है ईश्वर ने मुझे चांस दिया, एक अवसर दिया है आपको समझाने के लिए, इसलिए मैं आपको इस तरीके से अगर आप पढ़ोगे तो आपको पता चल जाएगा। अभी दो, अभी सप्ताह भर पहले एक कोई लड़की थी, नाम तो मुझे याद नहीं है, उस लड़की ने कोर्स ले लिया और कोर्स लेने के बाद वो कह रही है कि सर मुझे पीडीएफ दो। तो मैंने उसको मना कर दिया, मैं कि अब पीडीएफ प्रिंट आउट नहीं निकलेगी, आपको नोट्स बनाने पड़ेंगे। वो कह रही सर इतनी बड़ी क्लासें हैं, नोट्स कैसे बनाऊंगा? मैंने कहा दिल्ली की दो क्लास तू ले ले, तेरे एक महीने के अंदर पूरा कोर्स पूरा हो जाएगा। ठीक है, उसके सर नोट्स बनाने में टाइम लगता है, वो लगता है। मैंने उसको इतना कहा था, मैंने कहा तू है ना आराम से दो टॉपिक के नोट्स बना, जैसा मैं कह रहा हूँ दो टॉपिक के तुम नोट्स बनाओ, फिर मेरा वीडियो देखो, फिर आप टेस्ट दे दो, तो आपको पता चल जाएगा। तो उस लड़की ने दो टॉपिक के टेस्ट बनाए, नोट्स बनाए, फिर वीडियो देखा, फिर बिना देखा देख टेस्ट दिया। और जैसे ही उसने बिना देखा देख टेस्ट दिया, उसको खुद को एक कॉन्फिडेंस आ गया कि अरे यार लिखने से कितना याद होता है। मैं बता रहा हूं आपको, लिखने से कितना याद होता है। फिर दो दिन के बाद उसका फोन आ गया था, sir I am very sorry. उस लड़के ने कहा सर मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, मैंने आपके साथ बहस कर ली बिना वजह। तो उसने खुद ने मान लिया था कि सर लिखने से याद हो गया। उस लड़के ने क्या कहा था, सर एक बार तो लिखना है मुझे, बार बार थोड़ी लिखना है, आप तो सारा कंटेंट एक ही जगह हमें दे रहे हो, आप एक बार लिखना है सर लिख लेंगे, कोई बात नहीं है। फिर बार बार रिवीजन करना ही रहेगा, बार बार फोन में वीडियो देखने से, पीडीएफ देखने से समय खराब होता है। तो मैंने कहा मैं खुद कंपटीशन दे चुका हूं, मैंने कम से कम 2016 से 2020 तक कम से कम 20 कंपटीशन एग्जाम दिए हैं, जिसमें से 8 कंपटीशन में मैंने रिटर्न एग्जाम निकाला है। तो जो मेरा जो एक्सपीरियंस है, जो मेरा जो अनुभव है, वो मैं आपको साथ शेयर कर रहा हूँ, ठीक है ना। मैं आज भी आपको ये कहना चाहता हूं, मेरा मार्गदर्शन आपकी मेहनत और आपकी सफलता जो है बनेगी, ध्यान रखना। मैं आपको मार्गदर्शन कर सकता हूं, गाइडेंस दे सकता हूं, मैं आपको पूरा कंटेंट एक थाली में आपको परोस रहा हूं, बस आपको उसको केवल खाना है। आप उसको कैसे खाते हो कैसे नहीं खाते हो वो आप पर डिपेंड कर सकता है, ठीक है दोस्तों। आप LIBRARY SCIENCE में सबसे बड़ी समस्या क्या पता है? LIBRARY SCIENCE की ऐसी कोई किताब नहीं है जिसके अंदर पूरा सिलेबस आता है। आपको थोड़ा थोड़ा कुछ मैटर यहाँ से उठाना पड़ेगा, कुछ मैटर वहाँ से उठाना पड़ेगा, तो आपके पास इतना टाइम नहीं है कि आप जो है सभी किताबों को लेकर आपको पढ़ना, क्योंकि आपको पता ही नहीं होता कि कहाँ से पढ़े कैसे पढ़े। इसलिए आपको उसकी चिंता करने की जरूरत नहीं। मैं आपको सभी यूनिवर्सिटी की जो किताबें, ऑथेंटिक किताबें, उनमें से पूरा कंटेंट इकट्ठा करके आपको दे रहा हूं, ताकि सिर्फ आपको बस उसको रेडीमेड मटेरियल में आपको दे रहा हूं, बस उसको आपको पढ़ना है। बस क्या करना है दोस्तों, पढ़ना है। यही आपकी जीत का जो है मंत्र है मेरे हिसाब से। ठीक है दोस्तों, आइए शुरुआत करते हैं दोस्तों इसके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। तो डीआरसी टॉपिक जो हमने पढ़ा था उसके बारे में हम बात करते हैं। सबसे पहला सवाल है, जल्दी से आंसर दीजिए कि डीआरटीसी का अर्थ क्या है। तो डीआरटीसी का अर्थ क्या है भाई? डीआरटीसी की फुल फॉर्म क्या होती है? डीआरटीसी की फुल फॉर्म होती है documentation research and training centre. जल्दी से जवाब दीजिए अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है दोस्तों आपके, अगला क्वेश्चन है when was the DRTC establish? DRTC की स्थापना कब हुई थी? तो डीआरटीसी की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बासठ में। कब हुई थी दोस्तों? उन्नीस सौ बासठ में हुई थी। तीसरा सवाल का जवाब दीजिए, where is the headquarter of DRTC? DRTC का मुख्यालय कहाँ है? तो डीआरटीसी का मुख्यालय कहाँ पर है दोस्तों? बेंगलोर में है। मैंने हमारा जो ऐप है ऑनलाइन स्कूल इंडिया, उस ऐप के अंदर पूरा कंटेंट मैं नया पढ़ा रहा हूं और आपकी बहाली आएगी उससे पहले पहले मैं पूरा कोर्स करा दूँगा रिकॉर्डेड, और बहाली के बाद मैं वापस आपका लाइव कोर्स पढ़ाऊँगा यही सेम। तो जो विद्यार्थी अभी से जुड़ेंगे ना तो वो रिकॉर्डेड क्लास पढ़ लेंगे और उसके बाद लाइव भी पढ़ लेंगे, तो दो बार उनका कोर्स हो जाएगा। और हर टॉपिक के पीछे जैसा मैं पढ़ा रहा हूँ, हर टॉपिक के पीछे मैंने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बना के दिए ताकि आपको जल्दी से जल्दी समझ में आ सके। अगला क्वेश्चन है DRTC is an Indian institute. DRTC एक भारतीय संस्थान है। अब भारतीय संस्थान कौन सा है भाई? स्टेटिकल। कौन सा है भाई? स्टेटिकल। स्टेटिकल का मतलब होता है सांख्यिकी, ठीक है ना भाई? क्या है भाई? सांख्यिकी संस्थान है, ध्यान रखना, ठीक है। अगला है मैं what the main purpose of DRTC. DRTC का मुख्य उद्देश्य क्या है? जल्दी से आंसर बताओ। डीआरटीसी का मुख्य उद्देश्य क्या है? डीआरटीसी का मुख्य उद्देश्य है research and training in documentation. DRTC का मुख्य उद्देश्य है research in training and documentation. अगला क्वेश्चन है कि LIBRARY SCIENCE with slant to documentation and information study, जो ये जनरल है, इसको पब्लिश किसके द्वारा किया जाता है? इसको पब्लिश किया जा रहा है डीआरटीसी, और डीआरटी के साथ, डीआरटीसी के साथ कौन है भाई? एसआरईएलएस। ये दोनों मिलकर जो है इस जो है त्रैमासिक जनरल है। क्या है भाई ये? ये ध्यान रखना आपके त्रैमासिक पत्रिका है। त्रैमासिक पत्रिका का मतलब होता है क्वार्टरली जनरल।
ये त्रैमासिक पत्रिका है जो DRTC और SRELS के द्वारा दिया जाता है और इसको उन्नीस में शुरू की गई थी। ठीक है दोस्तों, तो bihar librarian की तैयारी करने वाले सभी विद्यार्थियों को कहना चाहता हूं कि अभी हमारा ये ऑफर चल रहा है, ध्यान रखना दोस्तों, ये अभी हमारा 50% ऑफर चल रहा है। जो टॉप शुरू के जो 200 विद्यार्थी होंगे, शुरू के 200 विद्यार्थियों के लिए हमारी जो फीस है एक हजार नौ सौ निन्यानवे है, ध्यान रखना। 4000 का था, हमने 4000 काट कर हमने आपकी फीस रखी है नौ एक हजार नौ सौ निन्यानवे, ताकि आपको जो है अभी बेनिफिट हो। मैं ये चाहता हूं कि आपको समय पर आप सिलेबस पूरा कर लीजिए। ये है, एक विद्यार्थी कह रहा है सर आप यूट्यूब पे सारा टॉपिक पढ़ा दो। दोस्तों इतना बड़ा सिलेबस है, यूट्यूब पर पढ़ाया नहीं जाता है, ठीक है ना दोस्तों। इसलिए ऐप के ऊपर क्या होता है, एक पूरा सिस्टमेटिक तरीके से पढ़ाया जाता है। ऐप के अंदर video, PDF, test series, live class, पुराने पेपर सब कुछ मिल जाते हैं, ठीक है ना दोस्तों। आप यूट्यूब पे बार बार ढूंढोगे तो आपको जो है पूरा कंटेंट मिलेगा नहीं, और लास्ट में फिर आप कहोगे सर कंटेंट मिलता नहीं इसके अंदर। तो यूट्यूब के अंदर पूरा सिलेबस नहीं पढ़ा सकते। हाँ, कुछ टॉपिक इसलिए पढ़ाया जाता ताकि आपको पता चले कि सर का कंटेंट कैसा है, सर कैसे पढ़ाते हैं। इसलिए समय मत खराब कीजिए, मेरे कहना मान लीजिए, जल्दी से जो है ऐप को ज्वाइन करके तुरंत प्रभाव से आप पढ़ना शुरू कर दीजिए। देखिए दोस्तों, मैं आपको फिर से कह रहा हूं, मुझे आप लोगों को लाइब्रेरियन बनाना है, मुझे आपको जो है फालतू की बातें नहीं करनी है। लेकिन जो मैंने 4 साल स्ट्रगल किया है, वो अनुभव जो मैं चीज आपके साथ शेयर करना चाहता हूं, यही मेरे उद्देश्य है, इसके अलावा कोई उद्देश्य नहीं है। ठीक है दोस्तों, मेरा मकसद है कि आपको लाइब्रेरियन बनाना। अगर आप लाइब्रेरियन बनेंगे तो आपसे 100 लोग पूछेंगे तो आपकी अंतरात्मा से एक ही आवाज आएगी कि हमने online school India Sumer sir से पढ़ा है। ये मेरे लिए बाद में जो एक बहुत बड़ा कॉम्प्लीमेंट होगा और मैं इसके लिए ही आप लोगों के लिए मेहनत कर रहा हूं। ठीक है दोस्तों, तो आप सबसे पहले हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। प्ले स्टोर में जाकर हमारे ऐप को डाउनलोड कीजिए। हमारा ऐप का नाम है ऑनलाइन स्कूल इंडिया। ये हमारा जो ऐप है, इस ऐप को डाउनलोड कर लीजिए और इस पर क्या है भाई, ये नंबर दिए हुए, इस नंबर पे आप कभी भी बात कर सकते हैं। तो ऑनलाइन स्कूल इंडिया ऐप को डाउनलोड कीजिए। उसके बाद बिहार वाले कोर्स में जाइए, कंटेंट में जाकर कुछ फ्री वीडियो देखे हुए, ये फ्री वीडियो जो है आप देख सकते हैं। ये हमारा कोर्स अभी 5 अप्रैल से शुरू हुआ है, जो अभी चल रहा है। डेली एक दिन छोड़कर एक दिन क्लास आती है। बढ़िया से नोट्स बनाइए, रिवीजन कीजिए, टेस्ट जरूर दीजिए। Thank you very much, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का। इसी, इसी तरीके से आप पढ़ते रहिए, हर टॉपिक पढ़िए, नोट्स बनाइए, उसके साथ नीचे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस कीजिए। इससे क्या है कि आपको अच्छी तरीके से याद हो जाइए, ठीक है ना, याद हो जाएगा आपको। आप सोच रहे हैं कि यूट्यूब पर सारा टॉपिक पढ़ाना पॉसिबल नहीं है मेरे लिए, क्योंकि मैं भी गवर्नमेंट जॉब में काम करता हूं, मुझे स्कूल रहना पड़ता है, फिर ऐप के अंदर भी पढ़ाना पड़ता है, ऐप के अंदर लाइव पढ़ानी पड़ती है, इसलिए यूट्यूब पर हम सिर्फ सिलेबस का 10% ही पढ़ा पाते हैं, लेकिन ऐप के अंदर जो है वो पूरा पढ़ाते हैं ताकि स्टूडेंट को किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं रहे। अब आपको खुद आपको पता कीजिए, अगर आप ऑफलाइन अगर मेरे पास आते हो जोधपुर में, तो मेरा ऑफलाइन जो जोधपुर में है मैं पढ़ाता तो ऑफलाइन की फीस है दस हजार और आप घर बैठे दो हजार के अंदर पूरा सिलेबस पढ़ रहे हैं, इससे बड़ी बात क्या हो सकती है दोस्तों। टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अभी मैं आपको रिकॉर्डेड पढ़ा रहा हूँ, एक बार रिकॉर्डेड कोर्स पूरा हो जाएगा, उसके बाद जैसे ही बहाली आएगी, बहाली के बाद हम आपका लाइव कोर्स शुरू कर देंगे, तो आपका अच्छा रिवीजन भी हो जाएगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, थैंक यू वेरी मच. इस क्लास को पूरे देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, और इसी तरीके की और क्लास देखने के लिए यहाँ पर आप क्लिक करें। जो विद्यार्थी टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़ पाए हैं, उन टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, वहां से आप जुड़ सकते हैं। और हमारे OSI फैमिली से जुड़ने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि भविष्य में और अच्छी से अच्छी क्लास आपको मिल सके।